दोस्तों आज यहाँ पर ठंड बहुत ज्यादा है और इस ठंड के मौसम में आज का ये वीडियो इस चैनल की एक सम्मानी दर्शक पुश्पा जी की फर्माईश पर है मैं आपके ज्यादा तर कमेंट्स पढ़ने और उनके जवाब देने की भी कोशिश करता हूँ अगर आपकी कोई बढ़िया फर्माईश होती है तो कोशिश करता हूँ कि उसे भी मैं पूरा कर सकूँ तो पुश्पा जी की फर्माईश है कि किशोरदा की 1956 की एक फिल्म नया अंदाज में किशोरदा का गाया हुआ एक गीत है महफिल में आज तेरी पुश्पा जी की विश है कि मैं एक वीडियो के माध्यम से आपको किशोरदा के इस गीत के बारे में अपने विचार साजा करूँ इस टॉपिक पर कोई वीडियो यूटूब पर पहली बार है इसलिए आप वीडियो में अंत तक बने रहिए नमस्कार मैं हूँ आपका होश्ट और दोस्त संतोष और आप देख रहे हैं मूवी म्यूजिक मी तो चलिए फटा फट शुरू करते हैं आज की ये इंट्रेस्टिंग स्टोरी साल 1956 में प्रोडूसर डारेक्टर के अमरनाथ ने किशोर कुमार, मीना कुमारी, जौनी वाकर और ट्रान को लेकर एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम था नया अंदाज इस फिल्म में किशोर दाने कवी और शायर का किरदार निभाया था फिल्म के गीत जान इसार अखतर साहब ने लिखे थे और संगीत दिया था ओपी नयर साहब ने फिल्म में कुल 11 गीत हैं और इन्हें किशोर कुमार, मुहम्मद रफी और शम्शात बेगम ने अपनी आवाजें दी थी ग्यारा में से आठ गीत किशोरदा की आवाज में हैं जिन में तीन किशोरदा के सोलो गाने हैं और पांच डुएट गीत हैं उन में से कुछ गीत की जलकियां पेश हैं अब आते हैं उस गीत पर जिसके बारे में आज का ये वीडियो है महफिल में आज तेरी ओपी नईयर द्वारा स्वरबद ये गीत राग यमन पर आधारित है राग यमन भारती शास्त्री संगीत में एक लोगप्रिय और मधुर राग है और इसका प्रयोग अक्सर फिल्म संगीत कार गानों में किया करते हैं लेकिन यहां ये बात भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि म्यूजिक डिरेक्टर्स पूरा का पूरा गाना राग यमन पर नहीं बनाते हैं बलकि लोगों को वो गाना सुनने में अच्छा लगे इसके लिए वो गीत में कुछ और भी बातों को जोड़ते हैं इसलिए इस गीत के बारे में कहा जा सकता है कि ये गीत शुद्ध कल्यान थाट पर बना है इस गीत को प्योर क्लैसिकल न बना कर नईयर साब ने इसे कवाली और गजल को मिक्स करके बनाया है ये गीत गाने में बेहत कठिन है लेकिन किशोर दाने भी इस गाने को क्लैसिकल होने के बावजूद बहुत ही खुबसूर्ती के साथ गाया है ये कहा जा सकता है कि इस गीत का मुखडा राग यमन पर आधारित है गर से निकलते ही जादू भरी आँखों लोग कहते हैं मैं शराबी हूँ तो ये था आज का ये छोटा सा वीडियो पूरा वीडियो देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा आपको अगर आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आल नोटिफिकेशन बिल को प्रेस करना न भूलिएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए किस्से के साथ तब तक के लिए नमस्कार